नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य राजेश। anokha sutra में आपका स्वागत है। आज मैं anokha sutra में आपको एक स्पेशल बात बताने जा रहा हूं, क्योंकि अक्सर हम देखते हैं लोगों के हाथ में sone ki challa पहनते हुए। सोने का छल्ला पहनने के उपरांत क्या हो सकता है, सोने का छल्ला किन्हें पहनना चाहिए, इसके पहनने के बाद क्या लाभ है, किस राशि वालों को हानि करता है, किस राशि वाले को सेट कर जाता है, किसी जीवन भर पहनना चाहिए, किसी, किसी समय तक पहनना चाहिए, इसे पहनने की विधि क्या है, इसका दिन क्या बनता है, इन सारी बातों को हम एक बाय एक करके स्पष्ट करेंगे। अगर कोई छूट जाए तो कमेंट के माध्यम से भी बताया जाएगा। सबसे पहली बात है कि सोने का छल्ला पहनने से क्या लाभ होगा। एक बात जाने, सोना पहनते हैं कौन? जिनके पास धन है। गरीब आदमी तो सोने का छल्ला या सोने का चेन कुछ पहनते नहीं है, लेकिन जो धनी है वही संभव है कि सोने का छल्ला पहने या सोने का रिंग। गरीब आदमी तो पहनते नहीं, बहुत कम। लेकिन एक बार जो गरीब व्यक्ति भी सोने का छल्ला बना ले और रिंग फिंगर, रिंग फिंगर समझ रहे हैं, अनामिका उंगली में धारण करें, गुरुवार को या रविवार को या बुधवार को, फिर देखें उनके मानसिकता में अचानक चेंज आएगा। अगर वह रिक्शा चलाता है तो वह सोचेगा कि रिक्शा चलाने से हमारे जीवन में कितनी तरक्की है, धन कहां से आएगा। एक तो उनके मानसिकता में परिवर्तन, उनका सोच बदलेगा। वह जो सोचते हैं कि हमें इतना में ही संतुष्टि है, वह खत्म, उसे और चाहिए, धनी बनना है, धन कमाना है, हमको आगे बढ़ना है, नाम यश पाना है। ऐसे ऐसे थॉट्स जो है आपके अंदर जन्म लेंगे। इसलिए कहा गया है कि जो व्यक्ति सुसाइडियल नेचर के होते हैं, सुसाइडल कहने का अर्थ हुआ कि जिनका स्वभाव में ही आत्महत्या करने की वृत्ति हो, जो बार-बार यह सोचते हैं कि अब जीना बेकार है, निराशा घेर लिया, डिप्रेशन में आ गए हो, ऐसे व्यक्ति के लिए भी सोने का छल्ला महत्वपूर्ण है। आप आजमा के देखें। लेकिन जिनके मन में निराशा हो, आत्महत्या की प्रवृत्ति जन्म ले, मन न लगता हो, दुनियादारी से अलग, संन्यास, अध्यात्म की ओर जाने की चेष्टा करे, ऐसे व्यक्ति को इंडेक्स फिंगर में पहनना चाहिए। आप देखिए आजमा के, इंडेक्स फिंगर आपके भौतिक स्थितियों को तो बढ़ाते ही हैं, सबसे ज़्यादा मानसिकता को मजबूत कर देते हैं, मानसिक स्थिति को बलवान बना देते हैं, आपकी सोच को बदलते हैं। एम्बिशन सबसे बड़ी बात है, उसे जन्म देते हैं। ये छल्ला में जादुई चमत्कार है। बीपी हाई रहता हो तब प्रॉब्लम है, लेकिन बीपी लो हो तब देखेंगे बहुत अच्छा काम करता है, आपके बीपी को बैलेंस भी रखेगा। आपके जीवन में धन संबंधित समस्याएं जो भी आते हैं, आप देखेंगे आप उसे धीरे धीरे उससे बाहर निकलने लगे। एक प्रकाश अंधकार से बाहर निकलना आपके जीवन में तय है। और सोना तो वही पहनते हैं जो धनवान होते हैं, तो सोना हाथ में आ जाए तो फिर धनवान बनना तय है, एक सिंपल लॉजिक। लेकिन ग्रह काम करते हैं, क्योंकि गुरुदेव जो स्वयं धनकारक है जन्म कुंडली के अंदर में, सूर्यदेव नाम यश के मालिक है, कैश जितना भी लिक्विड कैश है उसके स्वामी बुधदेव है, आर्थिक लेन देन का मालिक। इन सब का सीधा संबंध सोने से है, उनका धातु है। इसलिए यदि आपको आर्थिक लेन देन, धन की समस्याएं, धन को वृद्धि करना, आप अपने आप को हाईली बहुत ऊंचा उठाना चाहते हैं, नाम यश चाहते हैं, आप कलाकार हैं, नाम चाहते हैं, समाज में काम करने वाले राजनीतिक है, सामाजिक है, आप नाम पहचान बनाना चाहते हैं, सूर्य सोना। स्टूडेंट वर्ग के लिए जो बहुत कमजोर है, पढ़ने में मन नहीं लगता है, हमेशा मन करता है पढ़ाई छोड़ दूं, या पढ़ाई में कमजोर है, उनके सोच को बढ़ा देना है, बदल देना है। कौन? गुरु सोना। आप उस, उनके इंडेक्स फिंगर में सोने की अंगूठी पहना दे, उस स्टूडेंट को धीरे धीरे महसूस होगा, पढ़ाई में मन लगेगा और उनके रिजल्ट भी सुधरते चले जाएंगे। आपके मान सम्मान घट रहे हैं समाज में, या आपके अपने रिश्तेदारी में, कुटुंबों के बीच में आपको अपमान होना पड़ता है, आप बड़ा मुश्किल में है कि इतना अच्छा करते हुए भी मुझे यश नहीं मिल रहा है। इस यश की कामना करने वालों को चाहिए कि गुरुवार के दिन इंडेक्स फिंगर में एक sone ki challa पहन ले, फिर उनके जीवन में काया पलट।
मेडिकल साइंस में भी कहा गया है, बहुत सारी बातें हैं कि बीपी लो को बढ़ाने के लिए भी sone ki challa जरूरी है, लेकिन अगर आपके सोने का तत्व शरीर में कम हो जाए तो जीवन शक्ति, वाइटल फोर्स कमजोर हो जाता है, संतान और पति की शक्ति कमजोर पड़ जाती है, उसे बढ़ाने के लिए भी जरूरी है। तो आप देखते हैं कि मेडिकल साइंस के जगत में भी बहुत सारे बीमारी है जिस पर सोने की अंगूठी, सोने का अंगूठी काम करता है। तो इसमें हमको छल्ले को करना क्या है, कैसे पहनना है, इसके बारे में भी जान लें। और आम आदमी जिसे कोई भी व्यक्ति पहनना चाहते हैं और राशि के झंझट में पड़ते हैं तो दो चार राशि है जिनको थोड़ा सोच समझ के अपने ऊपर आजमा के पहनना चाहिए। जैसे मकर राशि, कुंभ राशि, जिनके स्वामी शनिदेव है, लोहा उनका तत्व है। उसके बाद वृषभ राशि और तुला राशि, हालांकि इन दोनों राशि के स्वामी शुक्रदेव है, उनके चांदी बनते हैं, फिर भी इन्हें सोना पहना देखा गया है, वह आजमा सकते हैं। वृषभ और तुला वाले पहन के देखें, अच्छा लगे तो पहने, नहीं तो छोड़ दें, यह तो आजमाने की बात है। बाकी राशि वालों को पहनने के लिए बहुत अच्छा है, जिसमें आपको मैं बता दूं, जो मेष राशि है और जो वृश्चिक राशि है और जो सिंह राशि है और जो कर्क राशि है, उनके लिए अनामिका उंगली, रिंग फिंगर, इसमें पहने। बाकी लोग आप इंडेक्स फिंगर, धनु राशि मीन राशि वाले इंडेक्स फिंगर में पहने और मिथुन राशि और कन्या राशि वाले आदमी कनिष्ठा छोटी उंगली में पहने तो पूरा लाभ दिखेगा। लेकिन जहां हमने बताया है सिचुएशन के अनुसार कि मानसिकता, तनाव, सुसाइड करने का मन, ये सारे में इंडेक्स फिंगर, फिंगर को लिया जाए वहां जरूरी है। लेकिन आप अगर व्यापारी वर्ग हैं, आप व्यापार करते हैं, बिजनेस है, शेयर मार्केट से जुड़े हुए हैं, या आपका आर्थिक लेन देन है, किसी भी तरह का ट्रेडिंग से जुड़ी हुई बात हो, तो आपको कनिष्ठा में पहनना चाहिए। और यदि आप पढ़ाई लिखाई से जुड़े क्षेत्र में हो, इंस्टीट्यूट चलाते हो, आप टीचर हो, लॉयर हो, जज हो, वकील हो, वकील नहीं जज हो, वकील को इसमें आप जज हो, साथ साथ में आप स्टूडेंट हो, तो आपको चाहिए इंडेक्स फिंगर में sone ki challa पहनना चाहिए। अब बाकी साधु सन्यासी भी हैं, आपको पहनने की इच्छा है तो आप इंडेक्स में पहने। अब क्या राजनीतिक वर्ग बसते हैं, मेडिकल साइंस बसते हैं, मेडिकल साइंस के लिए अनामिका रिंग फिंगर और यदि आप राजनीतिक वर्ग से जुड़े हैं तो आपको नाम चाहिए, यश चाहिए, इसलिए आपके लिए रिंग फिंगर जरूरी है। आप कलाकार हैं, आर्टिस्ट हैं, तो आपको रिंग फिंगर में पहनना चाहिए। इस तरह अपनी स्थिति परिस्थिति से आप देख सकते हैं। बिल्डर है, प्रॉपर्टी से जुड़े क्षेत्र में है, रिंग फिंगर। आप सोना चांदी के काम करते हैं, किसी भी तरह के बिजनेस है, रिंग फिंगर। तो इसका इससे सीधा संबंध है। और इस तरह आप इस sone ki challa को पहनकर लाभ ले सकते हैं। पहनना क्या है, तो जिसको, जिनको हमने कहा है कि इंडेक्स फिंगर में पहनना है, गुरुवार के दिन सुबह सुबह नहा धो के इसे गंगा जल में छोड़ दे कुछ देर, या धो करके रखे, अगरबत्ती दिखाए, आमंत्रण करें कि हम आपको धारण करें, लाभ दें। जिनको इंडेक्स फिंगर में, जिनको कनिष्ठा में बोला गया है पहनने के लिए, उनको चाहिए बुधवार के दिन इसी तरह सुबह सुबह सूर्योदय के बाद एक घंटे तक नहा धो के आप रेडी रहें, अभिमंत्रित करके कनिष्ठा में। और जिनको रिंग फिंगर में बोला गया है उन्हें रविवार के दिन इसी तरह नहा धो करके आप सवेरे सवेरे रविवार के दिन आमंत्रित करके धारण कर लें। तो इस तरह अपने दिन भी हैं और अपने स्थिति के अनुसार आप sone ki challa को पहनकर उसका लाभ ले सकते हैं। यह लाभ देता है, आप इसका लाभ लें। धन्यवाद।